2017 से पहले मानदेय और अन्य मांगों को लेकर आंगनबाड़ी वर्कर्स आए दिन धरना प्रदर्शन करते रहती थी, लेकिन योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में बिना भाज में बनी भाजपा की सरकार में न सिर्फ इस पर विराम लगा बल्कि विभाग का काफ़ी कायाकल्प भी हुआ है। यह बातें उत्तर प्रदेश सरकार की महिला एवं बाल विकास पुष्टाहार मंत्री प्रतिभा शुक्ला ने HornbillTV से खास बातचीत में कही है। प्रतिभा शुक्ला के मुताबिक अब समय पर बच्चों को गर्म खाना मिलने समेत कई तरह की सुविधाएं उपलब्ध हो रही हैं और आने वाले समय में कई और बदलाव होंगे। मंत्री प्रतिभा शुक्ला ने HornbillTV के माध्यम से आंगनबाड़ी वर्कर्स से अपील करी है कि वो अपना दायित्व ईमानदारी से निभाएं और उनका ख्याल रखना सरकार की जिम्मेदारी है। और भी कई बातें मंत्री ने HornbillTV से साझा की हैं, आइए देखते हैं।
विकास पुष्टाहार मंत्री राज्य मंत्री प्रतिभा शुक्ला जी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। मैम, बेहद महत्वपूर्ण विभाग है, अक्सर जो है शिकायतें मिलती रहती हैं, जो बच्चों का जो खाना होता है वो समय पे नहीं मिलता है, लेकिन जब से 2017 से यूपी में भाजपा की सरकार आई है तब से बहुत सी ट्रांसपेरेंसी आई है। क्या चल रहा है, बच्चों को खाना सही समय पे मिले, क्योंकि आपके पास बेहद महत्वपूर्ण विभाग है, तो किस तरह से इसका क्रियान्वयन कर रही हैं आप?
नहीं, देखिए, अब तो बहुत ही पारदर्शिता आ गई है हमारे विभाग में। आधार कार्ड से जिसका लिंक होगा, जिसका रजिस्ट्रेशन होगा, उसी बच्चे को मिलेगा। अतिरिक्त कोई मांगे तो नहीं मिलेगा और जिनका रजिस्ट्रेशन उन्हीं लोगों को मिल रहा है। और साथ ही साथ गर्भवती महिला के साथ हमारे जो स्वास्थ्य विभाग की योजना थी, मातृवंदन योजना, वो भी हमारे आंगनबाड़ी में आ गई है, जिसके द्वारा हमारी आंगनबाड़ी बहन जब गर्भवती महिला को दवा देती है, परीक्षण करती है, गोद भराई का कार्यक्रम करती है, वो मातृवंदन योजना में जोड़ देगी। तो सीधे सीधे पैसा मातृवंदन योजना के द्वारा गर्भवती महिला के खाते में आएगा पाँच हज़ार रुपया। या दूसरा बच्चा होता है, लड़की होती है तो छः हज़ार का प्राविधान दो बच्चों तक है। तो ये योजना का लाभ भी हमारी गर्भवती महिलाओं को मिलेगा। साथ ही साथ कुपोषण समाप्त करने के लिए भी हमारे यहाँ बहुत पुष्टाहार भी दिया जा रहा है, दवाओं का प्रबंध भी है और साथ ही साथ इस पर हमारी आंगनबाड़ी बहन काम भी कर रही हैं।
बेहद काम कर रही आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों का भी बहुत बड़ा योगदान रहता है, लेकिन मैम कभी-कभी ये होता है ना कि जो बच्चों को जो, जो दिया जाता है, मिड डे मील दिया जाता है आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के द्वारा, वो समय पर नहीं मिल पाता है। इस गैपिंग को कैसे दूर करें और पूरी तरह से पारदर्शिता लाए, क्योंकि कहीं-कहीं मांग उठती है कि जिस तरह से डीबीटी के जरिए पैसा और जरा जाता है, जैसे बच्चों के स्कूल मोजे कॉपी किताब का जाता है, उस तरह से ये भी कहीं-कहीं, कहीं-कहीं मांग उठती है, तो इसको आप किस नज़र से देखती हैं?
अभी तो देखिए, इसमें अभी गर्म खाना बन के मिल रहा है बच्चों के मिड डे मील में, तो आंगनबाड़ी बच्चे बैठे रहते थे, तो मुख्यमंत्री जी ने अभी इस योजना को पारित भी किया है। तो हमारे बच्चों को, जो छोटे बच्चे पढ़ने आ रहे हैं, उनको मिल रहा है और साथ ही साथ ड्राई फ्रूट्स भी मिल रहा है, सब कुछ मिल तो रहा है। लेकिन यदि आगे ऐसा कुछ होता है तो ये हमारी सरकार की मंशा के अनुरूप ही होगा काम कि वो किस तरह से करेंगे। लेकिन पूरी कोशिश पूरी पारदर्शिता लाने की कोशिश की जा रही है। विभाग में एक समूह लेकर आता मटेरियल, फिर वो आंगनबाड़ी को देता है, आंगनबाड़ी बच्चों को बांटती है, वो भी आधार कार्ड के लिंक के माध्यम से बांटती है। साथ ही साथ गर्म खाना भी मिलता है, मातृवंदन योजना भी, और अभी पढ़ाई के लिए भी हमारे बच्चों को दो दो किताबें, स्लेट और चौक और शीशा है कि बच्चे अपनी पर्सनालिटी को निखारें। तो प्री नर्सरी स्कूल के रूप में चलाने की जो योजना थी उसमें हमारे जो बिंदु हैं उस पर पूर्णतया से काम हो रहा है। हर आंगनबाड़ी विभाग में इस तरह के मटेरियल को भेजा जा चुका है।
मैम अगर बात करें 2017 से पहले की, तो आए दिन आंगनबाड़ी कार्यकर्तियाँ यहीं लखनऊ में धरनाएं देती रहती थी, मिड डे मील को लेकर भी तमाम क्वेश्चन मार्क लगते रहे, लेकिन 2017 के बाद से एक बहुत सुधार आया है, तो इसको आप 2017 के बाद से अब तक कितना बदलाव मानती हैं और आगे कितना चैलेंज मानती है, आगे कितना और होना है बदलाव?
नहीं, दिन प्रतिदिन बदलाव करने की पूरी कोशिश की जा रही है, क्योंकि आंगनबाड़ी में आने वाला बच्चा हमारी आधारशिला है और भारतवर्ष का भविष्य है। इसके लिए पढ़ाई की पूर्ण व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था, आंगनबाड़ी भी संतुष्ट है, इसके लिए भी काम किया जा रहा है। और उनके लिए इसलिए उन्होंने आयुष्मान कार्ड भी बना दिया गया आंगनबाड़ी का। तो हम इसमें ज़रूर ये कहना चाहेंगे, आगे से आगे अच्छे से अच्छा कार्य करने की पूरी कोशिश की जा रही है। हमारा विभाग व्यवस्थित रहे, किसी आंगनबाड़ी को यहाँ के धरना देने की आवश्यकता नहीं है।
आखिरी सवाल मैम ये है मेरा कि आप आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों से क्या अपील करना चाहेंगी बच्चों को लेकर?
हमें प्रत्येक आंगनबाड़ी बहन से ये कहना है कि जो आपकी ड्यूटी है, भले आपको लग रहा है कि ज़्यादा ड्यूटी है, लेकिन फिर भी आपको ये प्रतिदिन स्कूल को खोलना है और आप आप शिक्षिका हैं, आंगनबाड़ी बच्चों को पढ़ाना भी है, पढ़ाई साथ साथ उनके स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, उनके व्यक्तित्व निखार की बात भी करनी है। तो ये प्रत्येक आंगनबाड़ी कम से कम दस बच्चों को भी अच्छा तैयार करेगी तो आने वाले समय में हमारे देश का गौरव, देश का भविष्य सुधर कर निखर कर आएगा। और आंगनबाड़ियों ने काफ़ी अच्छा काम भी किया है। आगे काफ़ी हम और उम्मीद करते हैं कि आप बेहतर काम करके दिखाएंगे।
देखिए, आप प्रतिभा शुक्ला जी हैं जिनका साफ कहना है 2017 के बाद से अब तक काफ़ी सुधार आया और इन्होंने आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों से अपील भी की है कि उनका काम अब तक की बेहद अच्छा रहा है, लेकिन और भी अच्छा रहे ताकि वो देश के विकास में, उत्तर प्रदेश के विकास में अपना और बेहतर योगदान दिखा सकें। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सैनी के साथ अनूप चौधरी, HornbillTV लखनऊ।